नमस्कार, KASHISH NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर है, bihar BJP के अध्यक्ष डॉक्टर Sanjay jaiswal को भारी फजीहत झेलनी पड़ी है। ग्रामीणों ने उनका घेराव किया है। दरअसल डॉक्टर Sanjay jaiswal जो bihar BJP के अध्यक्ष हैं और जो वो पश्चिम चंपारण के सांसद भी हैं, तो अपने क्षेत्र में वो पहुंचे थे। दरअसल गोपालगंज का जो इलाका, आपको बेतिया का, माफ़ कीजिएगा, बेतिया का जो इलाका जहां पर जहरीली शराब से मौत का मामला जो सामने आया है और उसके बाद जो यहाँ के स्थानीय सांसद हैं डॉक्टर Sanjay jaiswal ग्रामीणों के बीच पहुंचे थे, पीड़ित परिवार के बीच पहुंचे थे और उसके बाद उन्हें भारी फजीहत का सामना करना पड़ा। ग्रामीणों ने उन्हें घेर लिया। डॉक्टर Sanjay jaiswal ने लिफाफा भी ले रखा था, वो लिफाफा भी पीड़ित परिवार को देने गए थे। उसमें पाँच हजार रुपये थे। पाँच हजार रुपये देखकर ग्रामीण भड़क गए। दरअसल पाँच हजार रुपये की आर्थिक मदद देने के लिए डॉक्टर Sanjay jaiswal गए थे और उसके बाद ग्रामीणों का गुस्सा भड़क गया। तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से डॉक्टर Sanjay jaiswal को लोगों ने घेर लिया और कई तरह के सवाल खड़े कर दिए गए। जो यहाँ के स्थानीय सांसद हैं, बीजेपी के सांसद हैं और साथ ही साथ bihar BJP के अध्यक्ष हैं डॉक्टर Sanjay jaiswal, तो Sanjay jaiswal भारी फजीहत में फंस गए। आपको बताएं कि ये नौतन का मामला है, बेतिया के नौतन के तेलुहा पंचायत, जो नौतन के दक्षिणी तेलुहा पंचायत में जहरीली शराब से हुई मौत के मामले में वो परिजनों से मुलाकात को पहुंचे थे और लिफाफे में भरकर पाँच हजार रुपये लेकर गए थे। तो वो उन्होंने मृतकों के परिजनों को पाँच हजार रुपये की राशि दी, जिसको देखकर ग्रामीण भड़क गए। तो उसके बाद उनकी गाड़ी का घेराव किया और बवाल भी काटा। इस दौरान जब उनसे सवाल पूछा गया मीडिया के लोगों के द्वारा कि शराबबंदी व पुलिस प्रशासन की कार्यशैली पर, तो उन्होंने कन्नी काट ली। दरअसल आपको बताएं कि ये वही Sanjay jaiswal है जो पिछले दिनों सवाल खड़ा कर रहे थे पुलिस प्रशासन की कार्यशैली पर। उन्होंने सरकार को भी आड़े हाथ लिया था, लेकिन Sanjay jaiswal जब अपने लोगों के बीच पहुंचे, अपने संसदीय क्षेत्र के लोगों के बीच पहुंचे, पीड़ित परिवार के बीच पहुंचे, तो उन्हें भारी फजीहत का सामना करना पड़ा है। तो हम आपको ये खबर दिखा रहे हैं जो बेतिया से हमारे संवाददाता दीपक कुमार ने भेजी है। अगर आपको ये खबर अच्छी लगे तो इसे जरूर लाइक करें, Subscribe करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।